अगर आप में बढ़िया संतुलन है, तो आप अपने जीवन में हर वो चीज करेंगे जो आप कर सकते हैं। आप इस प्रक्रिया को डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आप इसे सोने से ठीक पहले करते हैं, तो ये थोड़ी दूरी बनाने का एक सरल तरीका है। अगर मैं दिन ठीक से शुरू करता हूँ, शरीर का खयाल रखता हूँ, अगर बातचीत सही होती है, तो मैं किसी भी चीज को संभालने के लिए ज्यादा अनुकूल महसूस करता हूँ। आप क्या करते हैं। वैसे, मैं अपनी जिंदगी बे तहाशा जीता हूँ, अगर आप में आंतरिक और बाहरी दोनों स्तरों पर ध्यान देने की एक अगरता है, तो मुझे नहीं लगता कि आपको इस बात से संघर्ष करना होगा कि कौन आपको परिशान करेगा, क्या आपको परिशान करेगा, क आपके पास बुद्धि मत्ता हो सकती है, आपके पास प्रतिभा हो सकती है, आपके पास ख्रमता हो सकती है, आपके पास कई चीज़ें हो सकती है, आपके पास बहुत सारी संपत्ती भी हो सकती है, लेकिन अगर संतुलन नहीं होगा, तो ये सभी चीज़ें आपके खिलाफ ह आपके अपनी बुद्धी आपके खिलाफ हो जाएगी, आपके संपत्ती आपके खिलाफ हो जाएगी, आपके रिष्टे आपके खिलाफ हो जाएगी, हर चीज आपके खिलाफ हो जाएगी। तो आपके पास जो कुछ भी है, आपकी बुद्धी, आपकी क्षमताएं, आपकी प्रतिभा स्वाभाविक रूप से सर्वोच्च संभव अभिव्यक्ति पाएंगी. या दूसरे शब्दों में, अगर आप अच्छे से संतुलित हैं, तो आप हर वो चीज़ करेंगे जो आप अपने जीवन में कर सकते हैं, जो आप नहीं कर सकते, वो आप ऐसे भी नहीं कर सकते, लेकिन अगर आप संतुलित नहीं हैं, तो आप जो कर सकते हैं, उसे भी नहीं कर तो एक सरल प्रक्रिया है, आप इस प्रक्रिया को डाउनलोड कर सकते हैं, आप इसे दिन में 12-15 मिनिट कर सकते हैं, इसे इशा क्रिया कहते हैं, शुरुवात में कुछ दिनों तक आप इसे सुन कर करते हैं, ये कुछ समय तक निर्देशित होता है, इसे मान लीजिए अगर आ एक महिने तक सुन कर करते हैं, उसके बाद आप इसे बिना किसी मार्क दर्शन के भी कर सकते हैं, आप इसे खुद से कर सकते हैं, हर दिन बस खुद को याद दिलाते रहें और अपनी सांस को उससे जोड़ते रहें, खास कर अगर आप इसे सोने से ठीक पहले करते हैं, तो ये थोड़ी दूरी बनाने का एक सरल तरीका है, आपके और आपके शरीर के बीच, आपके और आपकी मनोवैज्यानिक प्रक्रिया के बीच.